जी, अब हम ये देखते हैं कि Health hygiene और Safety के आउटकम्स जो हैं वो क्या होने चाहिए हमारे ECE के जो स्टूडेंट्स हैं। तो यहाँ भी कुछ कॉम्पिटेंसीज हैं जो हमने अपने बच्चों के अंदर इस उम्र में पैदा करनी है। जैसे कॉम्पिटेंसी वन ये है कि children will develop a sense of balance, agility and coordination. जब हम बात करते हैं हेल्थ की, हाइजीन की और Safety की, तो इसका मतलब ये है कि आपकी जो फिज़िकल हेल्थ है, जो आपकी सेहत है, वो कितनी ज़रूरी है। अगर बच्चा चाको चौबंद होगा, एक्टिव होगा और अच्छी हरकत कर सकता है और खेल सकता है, कूद सकता है, तो ही उसकी सेहत दुरुस्त रहेगी। ऐसी सूरत में हम उसको ऐसी खेलों में इन्वॉल्व करेंगे जहाँ पे वो अपना बैलेंस सीखे, तेज़ तरारी सीखे, और फिर कोऑर्डिनेशन का मतलब यह है कि उसके मुख्तलिफ पट्टे जो हैं वो आपस में कोऑर्डिनेट करें। तो जैसे अगर बैलेंस उसका अच्छा नहीं होगा तो वो बार बार गिरेगा। हम ये चाहते हैं कि उसकी ऐसी एक्सरसाइजेज उसको करवाई जाएं जिससे वो एक अच्छा बैलेंस सीखे। फिर children will have increased hand eye coordination and the ability to handle tools and materials effectively. जब बच्चा बहुत छोटा होता है ना, तो उसको आप पेंसिल पकड़ाते हैं तो अभी उसको पेंसिल पकड़ने भी नहीं आ रही होती। की वजह यह है कि तीन साल में जब हम बच्चों को समटाइम, जैसे हम जिक्र कर रहे हैं कि ओवर स्ट्रेस भी करते हैं ना बाज़ दफ़ा, तो हम कहते हैं जी ये पेंसिल पकड़े और इससे अच्छा सा लिखें। तीन साल का बच्चा उसको ठीक से नहीं लिख सकता क्योंकि अभी उसकी मसल और ब्रेन कोऑर्डिनेशन ही नहीं बनी हुई, तो वो किस तरह से पेंसिल को दुरुस्त तरीके से पकड़ेगा। लेकिन जब वो थोड़ा बड़ा होता है अराउंड फोर, तो आहिस्ता आहिस्ता उसकी ग्रिप बनती जाती है। अब इस ग्रिप को बनाना एक अच्छे उस्ताद का काम है कि वो उसको वो ग्रिप सिखाता है। फिर ये कि उसने हैंड मूवमेंट कैसे लेके जानी है। आ, हमारे ज़माने में तो कभी असातिज़ा हमारा हाथ पकड़ के भी हमें लिखवाया करते थे। तो एक उस्ताद हेल्प कर सकता है बच्चे की उसकी कोऑर्डिनेशन को बेहतर बनाने के लिए। फिर ये कि उसको कौन कौन से टूल्स वो यूज़ सकता है, रबर से मिटाना है, शार्प करना है पेंसिल को, लिखना है और लिखने के लिए कितनी लाइनों के अंदर लिखना है, बड़ा लफ्ज़ लिखना है, छोटा लिखना है। तो ये सारी कोऑर्डिनेशन उसके ब्रेन और मसल की बेहतरीन मश्क से ही आ सकती है। फिर है जी children will develop sensory motor skills. Sensory motor skills का मतलब ये है कि हमारी जो फाइव सेंसेस हैं ये हमारी दिमाग के साथ किस तरह से रिलेट करती हैं। हम देख के क्या चीज़ पिक करते हैं, टच करके क्या पिक करते हैं। इसके लिए एक बड़ा अच्छा सा एक वो किया जाता है, मिस्ट्री बैग उसको कहते हैं। मिस्ट्री बैग में ना काफ़ी सारी चीज़ें डाल के, तो बच्चा सिर्फ हाथ डाल के तो उनको हाथ से देखता है कि इसकी सरफेस रफ है, गोल है, चौकोर है, और उसने देखना नहीं होता और बताता है कि वो कौन सी है। जैसे उसके हाथ में बॉल आ गई तो वो कहता है कि ये बॉल है, और कोई रेक्टेंगल आ गई तो वो उसके कोने और साइड्स देख के बताएगा कि ये रेक्टेंगल है। तो हम यहाँ उनकी सेंसरी मोटर स्किल जो हैं वो डेवलप कर सकते हैं।
फिर ये कि children will develop an understanding of the importance of safe hygienic practices. बच्चों को ये सिखाना कितना ज़रूरी है कि वो अपने दांत साफ़ करेंगे, अपना हाथ मुंह किस तरह से धोएंगे, नहाएंगे किस तरह से, अपनी सफाई का ख्याल कैसे रखेंगे और कौन कौन सी चीज़ें रोज़ाना की बुनियाद पे उसको साफ़ करनी है और नहाने में कितने दिन होने चाहिए, दो दिन होने चाहिए या रोज़ नहाना चाहिए। और फिर आम हालात भी उसको कौन सी ख़राब चीज़ों को हाथ नहीं लगाना, नाखून कैसे साफ़ करने हैं, कब उतारने चाहिए, ये सब उसकी सेफ़ और हाइजेनिक प्रैक्टिसेस का हिस्सा है। फिर हम देखते हैं कि children will develop an understanding of the personal safety and security. आज के दौर में, पहले भी अहम रहा है, लेकिन आज के दौर में ये बहुत ज़रूरी है कि बच्चे उस एनवायरनमेंट में मौजूद हों जो उनके लिए सेफ़ हो। सड़क के ऊपर अकेले जा रहे हैं, घर से अकेले बाहर निकल के दुकान तक जा रहे हैं। आपने देखा है कि कितने वाक़यात जो हैं वो चाइल्ड अब्यूज़ के वाक़या हुए हैं, सिर्फ इस वजह से कि बच्चे को कहीं अकेला पाया गया। तो उसको कहाँ जाना है, उसको आग के करीब नहीं जाना, उसको करंट के करीब नहीं जाना, उसको पानी जहाँ पे गिर चुका है या कहीं वैसे ही दरिया है या तालाब है या जौहड़ है वहाँ नहीं जाना। और तो और कई बच्चे अपने वॉशरूम का जो उनका बाथ टब होता है उसमें भी डूब के हिलाक हो जाते हैं। तो ये वो सारी ख़तरनाक जगह हैं, जैसे ऊंची मंजिल है और बाद में जो उसका रेलिंग लगी हुई है वो कम हाइट की है, तो वहाँ से हम अपने बच्चों को बताएंगे कि वो वहाँ के उसके करीब नहीं जाएं। स्कूलों के अंदर भी सेफ़ माहौल रखना है, एक ऐसा महफूज माहौल जहाँ बच्चों को कोई नुकसान ना पहुँच सके। और फिर ये ख्याल उसके अपने अंदर पैदा करना है कि वो अपना ध्यान कहाँ रख सकता है। जैसे हमने अर्ज़ किया अगर चाइल्ड अब्यूज़ की बात जिसमें आप तफसील से करेंगे, लेकिन एटलीस्ट उसको गुड टच बैड टच का पता होना चाहिए, किसके करीब जाना है, कब तक जाना है, क्या करना है, ताकि अपने आप को बचा सकें। और उसके ऊपर उसको रिएक्ट कैसे करना है ये भी उसको तरीका आना चाहिए।